Welcome to computer class. आज की क्लास में हम आपके असाइनमेंट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको असाइनमेंट में एम एस पावर पॉइंट के रिलेटेड कुछ चीज़ें बनाने के लिए दे रही हूँ। मतलब आपने कोई भी एक Computer से रिलेटेड टॉपिक ले लेना है। इसमें आपके लिए अगर आपको असाइनमेंट बनानी है और आपको एम एस पावर पॉइंट के बारे में जानना है तो आपको इस तरह से एक ऐप डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, जो मेरी फर्स्ट रो में लास्ट आइकन आपको दिख रहा है जिसके नीचे ऑफिस लिखा हुआ है। आपको ये आइकन और आपको ये ऐप प्ले स्टोर से मिल जाएगी, जिसमें आपको क्या करना है, एम एस पावर पॉइंट पे आपको अपनी प्रेजेंटेशन, अपनी असाइनमेंट को कंप्लीट करना है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरे पास होम और एक प्लस का बटन है। मैं प्लस के बटन पर क्लिक करती हूँ तो यहाँ पर मेरे पास कुछ ऑप्शंस खुल जाते हैं। लास्ट ऑप्शन जो ब्लू कलर का है, word, Excel and power point, आप उस पर क्लिक करोगे। इसके बाद आपके पास सबसे पहला वर्ड, एक्सेल और फिर पावर पॉइंट आता है। पावर पॉइंट में आपको ब्लैंक प्रेजेंटेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आपकी पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगी, यहाँ पर आपको इसमें जो जो चीज़ें लिखनी हैं और जो जो चीज़ें मैं आपको मिनिमम मैं आपको बताने वाली हूँ वो आपने अपनी नोटबुक पे लिख लेनी है। तो आप सभी अपनी नोटबुक और अपना पेन या पेंसिल लेके बैठ जाएँ, जिसमें आपको क्या करना है, आपको ये असाइनमेंट 25 जून तक कंप्लीट करके देनी है। मतलब 25 जून तक आपकी ये असाइनमेंट कंप्लीट होकर मुझे मेरे नंबर पर आ जानी चाहिए। जिसमें आपके पास क्या है, मिनिमम आपके पास इसमें एट स्लाइड्स होनी चाहिए। एट स्लाइड्स मतलब होता है इसमें आठ पेजेस आपके पास होनी चाहिए। अब आपका क्वेश्चन ये होगा कि ये पेजेस हमारे पास कहाँ से आएंगे। जिस तरह आप नीचे देख रहे हो, जहाँ पर आपके पास नोट्स एंड कमेंट्स लिखे हैं, वहाँ नीचे आपके पास slide number one, page number one डाल के भी आया है। उसके आगे सामने ही एक प्लस का निशान बना है। इस प्लस पे आप जैसे जैसे क्लिक करते हो आपके पास उसके हिसाब से असाइनमेंट्स के स्लाइड्स आ जाएंगे। इन स्लाइड में आपको मिनिमम एट स्लाइड तो बनानी ही बनानी है। इससे ज़्यादा आप अगर बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो। अगर आपको फर्स्ट स्लाइड पे कुछ लिखना है तो आपको फर्स्ट पे क्लिक करना है, थर्ड पे लिखना चाहते हो थर्ड पे, टू पे करना चाहते हो टू पे। इस तरह आप जौन सी स्लाइड पर लिखना चाहते हो उस स्लाइड पे आपको क्लिक करना है या आपकी स्लाइड्स इस तरह ओपन हो जाएगी। अगर आप स्लाइड में आपने और क्या क्या करना है पहले मैं आपको लिखवा देती हूँ। मिनिमम कम से कम इसमें आपने दस कलर का यूज़ करना है, मतलब टेन कलर्स का इसमें यूज़ करना है। फॉन्ट साइज़, शब्दों को लिखने का आकार मिनिमम पाँच आपने यूज़ करने हैं, मैक्सिमम आप चाहें, मतलब आपके प्रेजेंटेशन में पाँच साइज़ के शब्दों के आकार होने चाहिए। फॉन्ट साइज़, फॉन्ट स्टाइल भी आपके पाँच होने चाहिए, मतलब जो आप शब्द लिखोगे उसके स्टाइल, उसका तरीका कोई आपको मिनिमम पाँच इसमें ऐड करने ही करने हैं। आपने क्या करना है, आपने एक टेबल और एक पिक्चर भी इसमें इंसर्ट करनी है। अब आपको मैं पेज पिक और टेबल इंसर्ट करना भी समझा देती हूँ। मतलब अगर आपने पिक्चर इंसर्ट करनी है या टेबल इंसर्ट करना है तो आप कहाँ से कर सकते हो।
जहाँ पर आपने स्लाइड्स ओपन की है, जहाँ पर आपके पास नीचे वन टू थ्री का स्लाइड्स दिख रही है, वहीं से ही नीचे आप देख सकते हो। जो ये वाला ऑप्शन है, जो आपके पास अब पहला ऑप्शन आ जाता है इस फ़ोन में, जैसे आप फ़ोन की स्क्रीन पे देख रहे हो तो फर्स्ट ऑप्शन वो क्या है, टेबल का। आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास टेबल ओपन होके आ जाएगा। इसके साथ है आपके पास गैलरी का। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी की जितनी भी फ़ोटोज़ होंगी वो आपके पास इस तरह से ओपन हो जाएगी। आपने पहले ही अपने असाइनमेंट से रिलेटेड जो आप पिक्चर लगाना चाहते हो वो गूगल से उठा लेनी है या खींच के रख लेनी है और फिर यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट में आप उसे इंसर्ट कर सकते हैं। इसी तरह आपने जो जो चीज़ें करनी है मैं आपको समझा देती हूँ। मान लो आपने इस पर लिखना है तो आपको डबल टैप करना है, मतलब दो बार टैप करना है और उसके बाद आपने यहाँ पर कोई भी टॉपिक लिख लेना है। मान लीजिए मैं Computer लिख रही हूँ। अब मैंने इसमें Computer में, जैसे मैंने आपको कहा था, फ़ॉन्ट के साइज़, आपका फ़ॉन्ट साइज़ डालना है तो मुझे सबसे पहले क्या करना होगा, इसे सिलेक्ट करना होगा। आप डीप प्रेस करके रखते हो, लॉन्ग प्रेस करके रखते हो तो ये आपके पास सिलेक्ट हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, आपने अपने फ़ॉन्ट का स्टाइल इसमें ढूंढना है। तो जहाँ पर मेरे पास लिखा है कैलिबरी लाइट, वहीं पर ही आप उस पर क्लिक करोगे जो आपके पास होगा तो आपके पास यहाँ पर फ़ॉन्ट के इतने सारे स्टाइल ओपन हो जाते हैं। आपने मिनिमम कोई पाँच यूज़ करने हैं, मैक्सिमम आपकी अपनी चॉइस होगी। अब फ़ॉन्ट के आकार भी वहीं से ही देख लेते हैं, जहाँ पर हमने कैलिबरी पे क्लिक किया था, मतलब फ़ॉन्ट के स्टाइल के लिए वहीं आगे सिक्सटी लिखा है। सिक्सटी क्यों लिखा है? क्योंकि ये फ़ॉन्ट का साइज़ है। ये देखिए आपको सब कुछ लिख के आ जाएगा। आज अगर आप खुद भी अपने असाइनमेंट पे थोड़ी मेहनत करोगे तो आपकी असाइनमेंट बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाएगी। यहाँ से आपने जितने चाहे उतने आकार का अपने चूज़ कर सकते हैं। अब मैंने फोर्टी फोर का कर लिया। आपने मिनिमम कोई पाँच आकार इसमें, पाँच साइज इसमें चूज़ करने ही करने हैं, मिनिमम मतलब कम से कम। अब आपने क्या करना है, आपको मैंने टेबल, पिक्चर और कलर और स्टाइल सब कुछ बता दिया है। आपने एट स्लाइड्स बनानी है, कोई आठ आपने इसमें स्लाइड बनानी ही बनानी है और आपने ये मुझे ट्वेंटी फाइव जून तक कंप्लीट करके ये असाइनमेंट देनी है। टॉपिक से रिलेटेड आप खुद ढूंढ सक खुद ढूंढ सकते हो, खुद आप कर सकते हो कि आपने किस चीज़ से रिलेटेड अपनी प्रेजेंटेशन बनानी है। जैसे कम वो बस आपके Computer से रिलेटेड होनी चाहिए, मतलब आप Computer के एडवांटेज, डिसएडवांटेज, कुछ भी ऐसी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। आपने जो भी आपने इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कुछ भी लेना है। अब यहाँ फ़ॉन्ट कलर भी आपको मैंने एक दिया है दिया है जिसमें आपने टेन कलर्स यूज़ करने हैं। यहाँ देख लीजिए नीचे ही आपके पास एक ए लिखा है जिसके नीचे रेड कलर है, वहीं पर ही आपको डिफरेंट टाइप के फ़ॉन्ट कलर्स भी मिल जाएंगे। आपने कोई मिनिमम टेन यूज़ करने हैं, मैक्सिमम आपकी इच्छा है आप कितना करना चाहती हो। आज की क्लास में मैंने आपको पूरी असाइनमेंट अच्छे से समझा दिए हैं। आपने जो भी चीज़ें आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूज कर रही है, आपको कुछ समझ नहीं आ रही है, आप मुझे ऑनलाइन क्लास में उसे पूछ सकते हैं। आपने असाइनमेंट ट्वेंटी फाइव जून तक कंप्लीट कर देनी है। अगर इसके बाद आपकी असाइनमेंट आएगी तो वो जमा नहीं होगी। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.